हेलो माइन दियर फ्रेंड आज हम लोग इंडियन हिस्टरी का इंपोर्टेन चेक्कर सिंधु श्रभैता या फिर हडपा शरभैता जोकी एकजाम में बहुत बार पूछ्छे जाते हैं और हर पूछे जाते हैं इसलिए पहला कोईशन हम लोग सॉल करते हैं यहां पर अप्पा श्रवाधिक शामान मानता प्राप्त काल कौन सा है अठाइस से इसा पुरू से सब्थल बिल्कुल करेक्ट है 25 जो उशापर ह visão पुरू से 1780 इस थैसलिए सिंग्दऊ घाती की सब्था नुणुलिखत मेंसे कि सब्था के शम्काली नहीं थी मिस्र की सब्था निसलिए की सब्था चीन की सब्था और ग्रीक की सब्वेता के शमकालियन नहीं थे तो करेक्ट आप्षन यहां पर हो जाएगा डी यानी ग्रीक की सब्वेता के शमकालियन नहीं थे बाकि मिस्र चाइना और मेसोपेटामिया की सब्वेता के शमकालियन थे यह श्वेशन है शिंदु घाटी की सब्वेता कहां तक विस्त्र थे पंजाब दिल्ली और जंबू काश्मीर राजस्थान बिहार बंगाल और उडिशा पंजाब राजस्थान गुजुश गुजुशा और बंगाल पंजाब राजस्थान गुजुरात उत्रपदे शडियाना और शिंद्ध और बलुचिस्तान तो कहां तक यह बिस्तिर थे तो correct option जो होगा यहाँ पर वो D होगा, अगर D आपने किया है तो बिलकुल correct है, यह इस question हम लोग देखेंगे, question number 4, सिंधु घाटे की शभिता में घोडे के आउशेश कहां मिले हैं, सूरुकुर्दा में, बडावली में, मांडा में या फिर काली बंगा में, घोडे के आउश अगर आपने आंसर दिया है यह तो बिलकुल सही यानि राजस्तान में, निलेखित में से किस पतार्थ का उपयोग हडपा काली मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया है, सेल खड़ी का, काशा का, तामबा का या फिर लोहे का, हडपा काली में किन मुद मुद्राओं के निर्माण में किसका प्रयोग किया जाता था, तो अगर option A आप देखेंगे तो बिलकुल शही है, सेल खड़ी का उपयोग किया जाता था, हडपा किस यूग की थी, कांस यूग की थी, नौपाशान यूग की थी, पुरा पाशान यूग की थी, या फिर लो यूग की थी, और क्या शबयता किस यूग की थी, तो option A विलकुल सही है, यानि कांस यूग की थी, सेल खड़ी का यूग की थी, नौपाशान यूग की थी, नौपाशान नौबर एट, सिंदू घाटी शबयता के लोगों का मुख्य व्यवशाय क्या था, ब्यापार करना, पशू पालन करना, सिकार करना, या फिर क्रिशी करना, सिंदू घाटी के शबयता का में काम था यह ब्यापार करना, यानि बीनिस करना, हड़पा शबयता के निवासी क्या थे, ग्रामिर थे, सहरी थे, या यावर थे, या फिर जन जाती है थे, यानि ग्रामिर शबयता जो से बनाए जाते थे इत से बांशे पथरों से या फिर लघ्डी शे बता जबताẩ में सिंदु से बता कि घरों का निर्माण निर्माइब किस से किया जाता था अगर आपने आंसर दिया साओं ये तो बिल्कूल सही है इर से बना जाता था क्योंकि एर कि बहुँ शारे प्रमान मीले हैं हरपका शर्बेत्ता वासी किस वस्तू के उत्पादन में शर्व Waitum थे जाए मुदरा बनाने में से हव्पाश बैता का सबूरफ्प्रत्रमखूज करता कौन था सर्जॉन मार्षल आरडी वनरची एक कनेंगम या फिर दयाराम शाहे। सबुздर में ऑप्रत्रमथवउ करता कौन था यहां आंसर होगा भी यानि लोथल नेश्ट है पैमानों की खोश ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परशित थे या खोश कहां पर हुई तो करेक्ट आंसर के गर बात करें तो काली बंगम या हडपा या फिर चुहन जोदो या फिर लोथल तो डी यानि लोथल बिल्कुल परेक्ट होगा यहां पर नेश्ट है कोशन नमबर 15 हरपका कालीन समाज किन वर्गों में विभाक्त था सिकारी पुजारी किसान और छत्री या फिर विद्वान युद्धा व्यापारी और श्रमित तो करेक्ट आंसर के बात करें तो इसी दोनों में से है करेक्ट आंसर आप चाड़ सकते हैं तो यह कि बी ओप्शन यहां पर करेक्ट होगा इसका इसका नमबर हमनों देखेंगे क्वेश्चन नमबर 16 सिंधु शबेता का सरवाधिक उप्युक नाम क्या है हडपा शबेता सिंधु शबेता सिंधु गाड़ी शबेता या इन में से कोई नहीं तो सरवाधिक उप्युक जो है हडपा शबेता नाम है सरवाधिक उप्युक जो इसका नाम है कौन शाह है क्यों हडपा नेक्स्ट ह से कौन से लक्षण सिंदु घाटी से बताएं के लोगों का सही चित्रन करते हैं उनके विसाल महल और मंदिर होते थे वे देवी देवताओं दोनों की पुजा करते थे कि वे युद्ध में घोड़ों दोरा खीए जाने वाले रथों का प्रियोग करते थे तो इनमें कौन सा सही चित्रन बताता है अगर बात करें तो ओप्षन है केवल एक या दो एक दो और तीन और इनमें से कोई ने करेक्ट आपसर अगर आपने किया है यह तो बिल्कुल सही है याने दो केवल सही होगा यहां पर इवे देवी देवताओं दोनों की पुजा किया करते थे हड़पा शबयता की खुज किस वर्स में हुई थे 1935 में 1942 में 1901 में या फिर 1921 में हड़पा शबयता की खुज किस वर्स हुई थी तो करेक्ट आंसर जो होगा वो दी यानि 1901 में हड़पा शबयता की खुज हुई थे हडपा से बता के बारे में कौन सी उक्तिक शही है उन्हें अस्वमेग का जानकारी थे गाय उनके लिए पवित्र थे पशुपती का शामान करना आरम क्या या उनकी संसितिक शामानता इस्थिर थे तो अगर बात करें 19 का सीरों ने परषूपती शम्मान प्रारम प्रारम किया था शामाजी परषती है उचित शमतावादी, दास्तन्यतक अधारत, यह यह फिर जादी अधारत करेट अंसर की बात करें तो यह यहां पी जो होगा उचित शम्तावादी थी उचित शम्तावादी नेस्ट नमबर 21 सिंधु का नखलिस्तान बाग या फिर हडपा शबयता के किस पुरा अस्तल को कहा जाता है ओप्शन है हडपा या फिर मोहन जोदोरो काली बंगा या फिर लोथल किसको सिंध का नखलिस्तान कहा जाता है सिंध का बाग कहा जाता है तो 21 का जो correct answer है मोहन जोदरो यानी बी option correct होगा हडपा सेवता के संफूर चेतर का आकार किस प्रकार का था वरगाकार आयताकार त्रिभुजाकार या फिर बोलाकार तो रपता सेवता का जो आकार था वो त्रिभुजाकार आकार हुआ करते हैं नेश्ट को सुमेल करना है कि अस्थल और नदी कहां से सुमेल लिख किया है तो अस्थल और नदी एकर दिखते हैं पहड़ा हडपा तो हडपा रावी नदी किनारे ये बिल्कुल सही है मोहन जोरो सुंदू नदी किनारे ये भी सही है लोथल भोगा नदी किनारे और काली बं तो यह बिल्कुल सही है तो तरीक टांसर जो होगा वो 23 का यह बिल्कुल सही है यह पर अप्शन हो जाएगा कि नेश्ट क्वेंश्ट नॉम्बर 24 लिश्ट अप्शन में बोला है कि अंतरगत हल से जोते गए खेत का सक्ष कहां से मिलता है अप्शन है रोपन लोथल काली बंगा या फिर बडावली से तो यहां पर हो जाएगा सी यानि काली बंगा से जोते गए खेत के सक्ष कहां से मिलते हैं सेंधोर्यफ्रव्व्व्यत्ता की इंग्किशों का अलंकर्ण किस अस्तान से मिलता है। काली वंगासे, चहंदोरों से, मोहनजदोरों से, या फिर बढ़ावली से। तो करेक्ट आंसर आपका जो होगा यहां पर अगर आपने एक चिया तो विल्कुल शैही है। काली वंगा तुस्य नमबर है 27 सिंधु शब्यता के ब्रिषत असनानागार पाया गया था मोहंजड़ों में हरपा में लोधल में या फिर काली बंगा में तो ब्रिषत असनानागार कहां पाया गया था तो ब्रिषत असनानान जो है बिल्कुल ए सही है यानि मोहंजड़ों में पाया गया किस देवता के संगतुल्य अधिशिव आधिब्रह्म्हा आधिविष्ण या पिर आधिएंद्र यहां पर देखेंगे तो आधिशिव की ही छित्रसामानता मिला करते थे लिखत में से कौन साहरप्पा काली नेसल गुझरात में था काली बंगा रोप्रण बनाओली यह फैल लोथidents किनों में से कौन साथा इस नसर यहां पर डियन लोथतन में है कि तो इन स्टॉर्फ आपको हो जाएगा डि यानि मृत्व को कर टिल्ला मौंट मौंड ओफ डेडर मृत्युकों कर टिला इसका जो है सरवाधिक प्रशलित नाम किया है सेंथव अस्तलों के उठ्खनन से प्राप्त मुहरों परणुलेखित में से किस पशु का सरवाधिक उतिकिर्णन हुआ है राप्त मुहरों में सेर का खुड़ा का बैल का या फिर हाते का यहां पर बैल का ज्यादा मिला है यानि ऑप्शन C कि सिंदो घाटी सवयता जानी जाती है तो अपने नगर नियोजन के लिए मुहरों मुहरों के लिए अपने किसी संबंधिकार के लिए या पिन अपने उद्योग के लिए तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो अपने नगर नियोजन के यह यानि ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है सिंदो शबयता का कौन सास्थान भारत में इस्तित है जड़पा मुहरों लोथल या फिर इन में से कोई ने एक आंसर जो होगा वो सी है यानि लोथल जो गुजर पुराना शहर है रप्पा है पंजाब है मोहजदुल है या फिर शिंदु है भारत में खोजा गया सबसे पहला और पुराना शहर जो है ऑप्शन ए बिल्कुल खरेक्ट है यानि 35 का ए तो 35 तक में लोगों ने प्वेस्टिन किया है यह पार्ट वन है तब तक उसको पढ़ तक ए तक शू क्यों और विए चाहता है